आपने घर के लिए आपके इस वीडियो को स्टार्ट करते और आगे जने से पहले आपका घर का स्क्वार फीट को गिल लिजे कैसे करेंगे आपका घर का लाइक जरूर करेंगे और मेने चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले तो दोस्तों सबसे पहले जो जानना जरूरी है आप अपना घर का साइच नाप लिजे और नाप के आपका घर का स्क्वार फीट को गिल लिजे कैसे करेंगे आपका घर का जो लंबाई और चौराई है उसको मल्टिप्लाई कर दीजे जैसे एक्जाम्पेल के तोर पर आपका खरका लंबाई है दस पिट भई दस फिट लंबाई और दस पिट चौड़ाई तो आपके घर का टोटल स्क्वार फीट हुआ टेंट टेंटेंटि इस रव्ल तो अभी इस हंड्रेट को क्या करना है आपको टेंट से और मल्टिप्लाईर करना है बन्ता हम्याँ हो गया होता है और टेमपरेचर में अपने के लिए इसे ही लाइट की जो तिब्रिता कि आपके ज़़ादा रोश्नी हो रहे है उसको नापने के लिए होता है आप डारेक्ली 1000 Lumen LED बल्ब लिखेंगे तो आपको डारेक्ली आ जाएगा अगर नहीं आता तो आप नोर्माली LED बल्ब लिखके सर्च करिए वहाँ पर आपको बहुत सरा बल्ब मिल जाएको वहाँ पर जाके नीचे जाके डिस्क्रिप्शन में जाके आप देख सकते हो है कि जितना वाट दिखाते है उसका दस गुना लुमेन होता है एक्जम्पेल के दरपे अगर आप दस वाट का बल्ब देख रहे हो LED तो उसका लुमेन कैपासिटी होता है 1000 सो यह हर बार होता नहीं है लेकिन 99% सिनारियो में यह होता है आप इस तरीके से क्यालकुलेट करक देंगे तो हो जाता है आपका 180 और उसके साथ और दोस मॉल्टिप्लियर कर देंगे तो हो जाता है 1800 तो आपको उस हॉल के लिए मिनीमम 800 लुमेन का पावर का बल्ब होगा तो सबसे बेस्ट रहेगा जिस लाइट से आप रेडिंग बूक रेडिंग भी कर सकते हो लेकिन उ 2000 या 2200 जो है लुमिन का लाइट पोवाइट करते है तो इस तरीके से आप जो है किसी भी जगह का नाप लेके और आप पर एलिडी बाल्ब चुन सकते हो दोस्तों तो वीडियो का डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया आमाजोन और फिलिपकाट का दोनों का ही तो वहां प पर होता है कि ऑनलाइन इस्टोर पर भी लिखा रहा है कि 100 लुमेन पर वाट या फिर 10 लुमेन पर वाट लिखा है उसका क्यलकुलेशन नहीं से होगा तो उसका जितना वाट है उसकी सबस्का गुना करिए एक्जाम्पल के तरप अगर कोई बाल्ब का वाट है 10 वाट का औ तो उसी सबसेक्ट में देख के खड़ी दिएगा तो आई होप यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लिजिए और इस वीडियो को लाइक और श्याइब